Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, petrol and diesel filling tips and trick series का ये पार्ट 32 है, लेकिन इस सीरीज के आज का ये जो वीडियो ये बिल्कुल डिफरेंट है, बिल्कुल अलग है, क्योंकि यहाँ पे मैंने कंपाइलेशन आपके लिए रेडी किया है। जी हाँ, Petrol Pump में Petrol या Diesel भराते समय कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें हैं जिसको ध्यान रखना होता है, जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। टोटल ऐसे ही सात पॉइंट्स है जिसके बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ। मैंने क्या किया कि सातों पॉइंट्स का एक कंपाइलेशन रेडी किया है, तो मैं बहुत शॉर्ट में इन सारे पॉइंट्स के बारे में आपको बताऊंगा, क्योंकि इनके ऊपर मैं ऑलरेडी डिटेल वीडियो मैंने बनाया हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही इस सीरीज के वीडियोस के अंदर मैंने बहुत सारे अलग अलग टॉपिक्स को भी कवर किया है, उनका भी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आगे इस वीडियो को पूरा देखें। साथ ही अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। चलिए, पॉइंट नंबर जो वन है वो Density से जुड़ा हुआ है। जब आप Petrol Pump में अपनी गाड़ी में Petrol या Diesel भराने जाते हो तो आपने गौर किया होगा कि जो Petrol Dispenser Machine है वहां पर Density लिखा हुआ होता है। Density के अलग अलग नंबर्स अलग अलग Petrol Pump में लिखे हुए होते हैं। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि as per bureau of Indian standard specifications I S two seven nine six जो दायरा सेट किया गया Density का वो Petrol के लिए है 720 से लेकर 775 केजी पर मीटर क्यूब और Diesel के लिए है 820 से लेकर 860 केजी पर मीटर क्यूब। इसी के बीच में होना चाहिए, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन कई बार लोगों को ये पता नहीं होता, कई जगह पे तो जीरो भी लिखा हुआ होता है। अब फ्रेंड्स, ये जो Density है इससे हमें ये मालूम चलता है कि जिस भी Petrol Pump से आप जिस दिन जिस वक्त अपनी गाड़ी में Petrol या Diesel डला रहे हो उस Petrol की या Diesel की क्वालिटी कैसी है, क्योंकि Density सीधा सीधी क्वालिटी से ही जुड़ा हुआ है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो रेंज मैंने आपको बताया, अगर आप उस रेंज में देखो तो वहां से Petrol डलाओगे तो बहुत हद तक चांसेस है कि आपकी गाड़ी में जो Petrol या Diesel डाला जा रहा है उसकी क्वालिटी बेहतर है। वैसे इसके ऊपर हम डिटेल वीडियो है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा। चलिए, जो पॉइंट नंबर टू बहुत ही बेसिक वाला पॉइंट है और कई बार Petrol Pump वाले जो कंटिन्यूटी वाला ट्रिक है इसे यूज कर Petrol की चोरी करते हैं, Diesel की चोरी करते हैं। यहां पर मैं आपको सिंपल जस्ट बताना चाहूंगा, मैक्सिमम लोगों को पता भी होगा कि जस्ट आप ये मेक श्योर कर ले कि जो डिस्पेंसर मशीन में रीडिंग है वो जीरो से स्टार्ट हो, आप ये जरूर से देख ले। पॉइंट नंबर थ्री भी जीरो रीडिंग से ही जुड़ा हुआ, लेकिन ये थोड़ा डिफरेंट है और इसके बारे में मैक्सिमम लोगों को नहीं पता होता। ये है जंप वाला ट्रिक। कई बार आप गौर करना कि जो रीडिंग वो जीरो से तो स्टार्ट होता है, लेकिन जीरो से सीधा जंप करता आठ में, दस में या जीरो से सीधा पंद्रह में चला जाता है, ये होता जंप रीडिंग। कई बार जो मशीन है अगर उसमें टेम्परिंग क्या होता है, मशीन में किसी भी तरह का छेड़छाड़ होता है, तो इस ट्रिक से बहुत सारे Petrol Pump वाले चोरी करते हैं। हालांकि इस बात की सच्चाई है कि अभी मशीन ऑटोमेटिक है, फिर भी इस तरह की चोरी होती है। तो मैं आपको राय देना चाहूंगा कि आप ये देखें कि जो रीडिंग है वो जीरो से स्टार्ट हो, लेकिन जीरो के बाद जो अगला रीडिंग है वो पांच से कम होना चाहिए। जीरो से टू, जीरो से थ्री, जीरो से फोर, इस तरह का जाएगा तो आप मान सकते हो कि जो मशीन है वो सही है। और इस ट्रिक के बारे में आपको पता नहीं होता तो इस ट्रिक का भी आप ख्याल रखें, जीरो से रीडिंग पांच से कम के बीच में होना चाहिए पहला जो जंप है।
फ्रेंड्स, टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस टाइम पे हम इंडियंस पे क्रिकेट का फीवर चढ़ा है, क्योंकि क्रिकेट का महाकुंभ चल रहा है और साथ ही प्लेयर स्पॉट के विनिंग का भूत भी अब सब पे चढ़ेगा, क्योंकि इस बार प्लेयर स्पॉट पे 10 करोड़ तक की विनिंग है। डाउनलोड करें मेरा और करोड़ों इंडियंस का favourite fantasy gaming app Playerzpot. Playerzpot पे सिर्फ स्पोर्ट्स नहीं, इसके अलावा बहुत सारे ढेर सारे easy and entertaining games available है, जैसे कि Ludo, रमी, Call Break, इस तरह के 15 से भी ज़्यादा गेम्स जिन्हें खेल के आप 50 लाख से भी ज़्यादा जीत सकते हो। अब यहाँ पे सवाल आता है कि प्लेयर स्पॉट पे ही क्यों खेले, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक तरफ जहाँ 10 करोड़ तक की विनिंग है, इसके अलावा यहाँ पे ढेर सारे डेली बेसिस पे प्राइजेस और ऑफर चलते रहते हैं। इसके अलावा बिना केवाईसी किए आप कुछ ईजी स्टेप्स में सीधा अपने बैंक अकाउंट में जो विनिंग अमाउंट है उसे विड्रॉ भी कर सकते हो। 1 करोड़ से भी ज्यादा यूजर्स है, यानी कि ये ऐप सेफ, सिक्योर और ट्रस्ट वर्दी है। साथ ही ये ऐप आईओएस और एंड्रॉइड दोनों पे अवेलेबल है। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूंगा कि अभी आप रिफर एंड अर्न के जरिए आप इस ऐप को अपने दोस्तों के साथ रिफर करें, दोस्तों के साथ खेलें और बोनस पाए। तो ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इस ऐप को आप जरूर से डाउनलोड कर ले। चलिए टॉपिक पे हम लोग वापस आते हैं। तो फ्रेंड्स, हालांकि इस बात में पूरी सच्चाई कि इस टाइम पे जितनी भी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज है, Indian Oil, Hindustan Petroleum, Bharat Petroleum और दूसरी जितनी भी कंपनीज है, इस बात में पूरी सच्चाई कि इनके मैक्सिमम जो Petrol Pump है वो अभी ऑटोमेटिक हो गए, मशीन ऑटोमेटिक हो गई है। फिर भी एक ट्रिक है जिससे पहले भी बहुत ज़्यादा चोरी होती थी, अभी भी होती है, अभी भी शिकायत देखने को मिलती है, ये है राउंड फिगर वाला ट्रिक। बहुत सारे मशीन में छेड़छाड़ करके, खास करके जहां पुराना मशीन अभी भी लगा हुआ वहां पर छेड़छाड़ करके जो राउंड फिगर है, जैसे कि जो 50 नंबर का फिगर हो गया, 100 रुपए का Petrol आप डला रहे हो या 200 का डला रहे हो, 500 का डला रहे हो, आप कह रहे हो कि 1000 रुपए का Petrol डला दो। हालांकि 1000 का अभी तो मुश्किल है क्योंकि Petrol का दाम इतना ज़्यादा बढ़ गया, फिर भी बहुत लोग तो डलाते ही है। तो ये जो राउंड फिगर है इसमें कई बार मशीन पे छेड़छाड़ के जो क्वांटिटी है उसे कम जाती है। मशीन तो शो करता है कि भाई 50-100 मशीन तो शो कर रहा है, लेकिन एक्चुअल जो अमाउंट ऑफ Petrol Diesel आपकी गाड़ी में आ रहा है वो कहीं ना कहीं कम हो जाता है। तो मैं यहाँ पे आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एक ट्रिक को अपना सकते हो यहाँ पे सेफ्टी के लिए। आप क्या करो कि आप ऑड नंबर वाले फिगर चुनो, चाहे तो आप एक सौ तेरह रुपए का Petrol डला लो, एक सौ उन्नीस रुपए का Petrol डला लो, एक सौ छत्तीस रुपए का Petrol डला लो, इस तरह के बहुत से लोग करते भी है, 301 का डला लेते हैं, 501 का डला लेते हैं। तो ऑड नंबर वाले फिगर को चुनना ज्यादा बेहतर होता है, आप इस बात का भी ख्याल रखें। और जो अगला पॉइंट है, मैं इससे जुड़ा हुआ मैं तुरंत अभी बता देता हूं आपको। ये पॉइंट क्या है कि आप क्या करो कि रिसिप्ट लो। देखो मैं आपको बताना चाहूंगा कि बहुत से लोग ये नहीं लेते हैं, Petrol Pump में ये सुविधा होती है, मैक्सिमम लोगों को पता तो होता लेकिन लेते नहीं है। क्या करो आप कि जितने का भी Petrol डलाओ आप उतने का रिसिप्ट लो, क्योंकि अभी क्या है कि जो रिसिप्ट है वो सीधा मशीन से ही निकलता है, जो डिस्पेंसर मशीन है वहां पे। तो जितना एक्चुअल अमाउंट ऑफ Petrol या Diesel बाहर निकलेगा आपको रिसिप्ट उतना ही का मिलता है। और इन केस अगर Petrol Pump वाले जो स्टार्ट स्टॉप ट्रिक का यूज कर रहे हैं, कंटिन्यूटी वाला ट्रिक का यूज कर रहे हैं और बहुत सारे ट्रिक का यूज करके Petrol या Diesel कम डालते हैं, इस ट्रिक से आप बिल्कुल बच सकते हो अगर आप रिसिप्ट ले लेते हो। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको अगर शक हो रहा है जिस Petrol Pump में Diesel में डला रहे हो वहां पे, तो आप सिंपली उनसे रिसिप्ट मांगो, रिसिप्ट लो, रिसिप्ट में क्वांटिटी वगैरह जो Density वो सब कुछ लिखा हुआ होता है, क्वालिटी वगैरह सब कुछ लिखा हुआ होता है, आप उसे चेक कर ले। और जो अगला पॉइंट है ये थोड़ा मुश्किल पॉइंट है, फिर भी मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा। देखिए मैं आपको बताता हूँ कि बहुत से लोग क्या करते हैं और करना भी चाहिए, मैं खुद भी यही करता हूँ कि आप मैनुअली Petrol डलाओ। आप क्या करो कि मैं आपको बताता हूं, अगर आपको सौ रुपये का Petrol डलाना है, ठीक है, तो आप करो कि दो चार रुपये चेंज रखो, ठीक है, या दो सौ बीस का डलाना है तो भी दो चार पाँच छः रुपये चेंज रखो। आप उस बंदे को बोलो, जो हमारे Petrol Pump वाले जो डिस्पेंसर मशीन वाले हैं, उनसे कहो कि सौ रुपये का Petrol डालना है, लेकिन कोई भी डेटा फीड मत करो मशीन में। सिंपली आप उनको बोलो कि नोजल निकालो, आप भरना शुरू कर दो, मैनुअली भरो, सौ के आसपास आप रुकने के लिए बोलो, अगर सौ से एक दो तीन रुपये ऊपर चला भी जाएगा तो आप उसे जो चेंज है आप वो दे दो। ये ट्रिक ज़्यादा बेहतर होता है। अगर आप मशीन में कोई डेटा फीड नहीं करते हो तो चोरी होने का चांस बहुत ही कम होता है। यहाँ पे बहुत से लोगों का कमेंट मुझे अक्सर आता है, वो कहते हैं कि सर बिना फीड किए आजकल के टाइम पे जो मशीन में अगर हम लोग कोई डेटा फीड नहीं करेंगे तो हमारी जो गाड़ियाँ हैं वहाँ पे Petrol डाला ही नहीं जा सकता है, क्योंकि बिना फीड किए हुए Petrol निकलता ही नहीं है। ये बिल्कुल बेवकूफ़ी वाली बात है, ये बिल्कुल फेक गलत बात है। आपने गौर किया होगा कि जब भी कभी आप Petrol Pump जाते हो और उसे कहते हो कि फुल टैंक कर दो भाई, मेरी गाड़ी का फुल टैंक कर दो, तो आपने देखा होगा कि जो मशीन वाला बंदा है वो वो कोई भी डेटा फीड नहीं करता, वो तो नोजल उठाता और भरना शुरू कर देता है और जब फुल हो जाता है तो देखता है कि हाँ कितना हुआ और फिर उतना पैसा आपको देना पड़ता है। सेम यही मैनुअली तरीका तो मैं करने को बोल रहा हूँ। अंदाजा से बोलो कि सौ तक का भरो, सौ तक का भरेगा दो चार रुपये ऊपर हो जाएगा, या दो सौ बीस का बोलो दो चार रुपये ऊपर हो जाएगा, आप उतना दे दो। तो ये भी ट्रिक काफ़ी हद तक कारगर है Petrol या Diesel की चोरी से आपको बचाने के लिए। और फाइनली जो आखिरी ट्रिक है, ये बहुत ही बेसिक सी बात है। मैंने देखा है कि बहुत से लोग क्या करते हैं कि चुन लेते हैं कि भाई मुझे Indian Oil का ही डलाना है, मुझे Hindustan Petroleum का ही डलाना है, मुझे रिलायंस का ही Petrol डलाना है, क्योंकि रिलायंस का बेहतर होता है, Indian Oil का बेहतर होता है। ये सब बकवास बातें हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि किसी भी कंपनी की ऑयल रिफाइनरी हो, Indian Oil, Hindustan Petroleum, Bharat Petroleum, Reliance या दूसरी किसी भी कंपनी को, डजेंट मैटर। इनमें क्या है कि जो पेट्रोलियम मंत्रालय है उनके द्वारा एक स्टैंडर्ड सेट किया जाता है कि आपको इस स्टैंडर्ड का ही Petrol नॉर्मल वाला, एक्स्ट्रा प्रीमियम वाला, दूसरा जो Petrol Diesel है उसे बनाना है। तो ऐसा नहीं कि रिलायंस वाले ज़्यादा बेहतर तरीके से बनाते हैं, Hindustan Petroleum वाले कम तरीके से बनाते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो अभी के क्या टाइम पे क्या है कि Petrol Diesel का दाम इतना ज़्यादा बढ़ा हुआ, तो आप एक Petrol Pump से दूसरे Petrol Pump फालतू का जा रहे हो कि नहीं मैं यहाँ से नहीं भराऊंगा, मैं वहाँ से जाके भराऊंगा, ये आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, इससे Petrol की बर्बादी कर रहे हो और बेवकूफ़ी कर रहे हो और कुछ भी नहीं है। तो आपको जहाँ से ही मिलता है, जो उसमें Petrol Pump मिलता है, आप वहाँ से डला सकते हो। और मैं आपको एक शॉर्ट राय और देना चाहूँगा, आपको एक तरीका बताना चाहूँगा कि देखो बहुत से लोगों को पता नहीं होता है कि आपके एरिया में, मैं मानता हूँ चलो आपके एरिया में Indian Oil का भी Petrol Pump है, Hindustan Petroleum का भी है, Bharat Petroleum का भी Petrol Pump है। मैं आपको ये सिंपल बात बताना चाहूँगा कि हो सकता है कि इन सारे Petrol Pump में एक ही रिफाइनरी से Petrol या Diesel आया हुआ होगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि Indian Oil का petrol pump all over India है, ऐसा नहीं है कि रिलायंस का Petrol Pump जो रिफाइनरी वगैरह है वो ऑल ओवर इंडिया है। सॉरी मैं रिफाइनरी की बात कर रहा हूँ यहाँ पे।
ऐसा नहीं कि अलग अलग कंपनीज का जो रिफाइनरी है वो ऑल ओवर इंडिया है। तो होता यह कि जो नियरेस्ट रिफाइनरी होती है, जैसे कि मैं रांची में रहता हूँ तो रांची के आसपास जो नियरेस्ट रिफाइनरी होगा वहाँ से Petrol आता है और वही Petrol सभी जगह जाता है पे, ठीक, Indian Oil में भी जाएगा, हिंदुस्तान में भी जाएगा, भारत में भी जाएगा, सब में जाता है। तो इस तरह के बेवकूफ़ी में नहीं पड़े, इस तरह के फालतू का नहीं चक्कर लगाए आप, और इस बात का ख्याल रखें कि इस चक्कर में भी बहुत से लोग Petrol की बर्बादी कर देते हैं। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.